न्यूट वाइस जो हर खबर से आपको कराय रूबरू जिसका परिणाम उसे भुगत न पड़ा अब खटर सरकार भी भुगतेगी वे आज 18 दिन हर्ताल पर बैठे रोडवेज करमचारियों को समर्थन देने के उपरां पत्रकारों से बाच्चित कर रहे थे उन्होंने कहा कि यह पुंजी पत्यों की सरकार है यह तो किवल अडानी और अंबानी को फाइदा पहुचाना चाहती है पहले बिजली फिर स्कूलों और अब रोडवेज का निजी करण कराना चाहती है जो कि सरासर गलत है लगता है भाजपा सरकार करमचारियों की ताकत से वाकिफ नहीं है इस सरकार में जिन करमचारियों को बर्खास किया गया ह कॉंग्रेस की सरकार बनने पर उन्हें बहाल किया जाएगा 720 बसों के निजी करण के फैसले को भी तुरंत प्रभाव से रद किया जाएगा उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी का रोडवेज करमचारियों को पूरा समर्थन है करमचारियों पर एस्मा लगाना एक तुगला की फर्मान है जिसका खाम्याजा सरकार को आने वाले चुनाओं में निश्चित रोप से भुगतना पड़ेगा उन्होंने सीम खटर को नसियत देते हुए कहा कि वो अपना दिल बड़ा रखे और करमचारियों की जायज मांगों को मान ले पिछले चार वर्सों में ऐसा कोई विभाग नहीं बचा जो सरकार के खिलाब सडकों पर ना उत्रा हो यह सरकार के लिए ठीक नहीं है उन्होंने कहा कि पांच राजियों के चुनावों में कॉंग्रेस अपना पर्चम फेराएगी और हाल ही में जो भव्य मूर्ति का निर्मान हुआ है उसके सवाल पर कैप्टन आजे ने कहा कि इससे लोगों को कोई लाब होने वाला नहीं है यदि इस पैसे का कोई संस्था पर प्रयोग किया जाता तो उसको लोगों को फाइदा मिलता और सर्दार पटेल का नाम भी होता रिवाडी से न्यूजवाइस के लिए संजे कोशिक के साथ आजे सागर अत्री की रिपोर्ट यह सब कुछ निजीकन कर रही है आपने देखा हो हमारे जो बिजली के जो प्लांट है उस सब बंद कर दी है सारे अडाने के बाने को दे रहे हैं उसी प्रकार चे स्कूलों को प्रड़ाइस कर दी है स्कूल सारे बंद हो रहे हैं अब इनका तीसरा नमपर रोड़ वेज का आगए है, कि चाते हैं रोड़ वेज जो है बंद हो जाये और पूरा निजीकर्ड करते हैं, फिर सरकार क्या करेगी, मंतरी और विधायक जो है, बुक्य मंतरी अगर सब कुछ निजीकर्ड हो जाएगा, फिर जो टेक्स हम वसूल कर अपना खुद का अपना फ्रीट लें नहीं और यह आप बार बार कहा करते हैं नहीं बसे लेंगे और एक हम बात कहता हूं इम करबचारे को मने एक बात कह दिया है कि जिन लोगों को यह डिस्मिस कर रहे हैं उनको हम द्वारा भाल करेंगे और जो इनका रुक्षान हो उसकी और बढ़े हम करेंगे और सबसे बड़ी बात यह कि जो निजीकंट सरकार कर रही है उसको हम क्रैप करेंगे अब आप देखी रहे हैं कि किस प्रकार से सरकार की नियद ठीक नहीं है मेरी खटर साहब से कुक्रमंतली की अपना बड़ा दिल रखें और यह निजीकंट आप देखिए कि करमचारे को डिस्मिस करना आपको याद होगा कंगर्साद में भी हमारे के मुख्यमंत्रीजी ने जो है करमचारों खिलाफ कारे किया था उसका दिद्धिया भुगतना बड़ा तो इस सरकार जो है अभी लोगसवार एसेंबली को सुनाव आ रहे हैं और जारे हो खलाब इस परकार से लिए चलेंगे तो सरकार त्थी फलेगे और मोटीजी तो वैसे ही अपना जोड़ा ठाई फिर रहे हैं आपके यह गास्टीचर्ज आपके रोड़वेस के करमचारी हैं बिट्री बोड के करमचारी हैं और आंगना बाडी बरकर्ष और आपकी यह जो बिड़े मिल्स वाली है ऐसा कौन सा विभाग है जो संतुस्ते अपने यह मेकनिकल इंजिनर वाले जो लोग है पीडिमुटी के लोग हैं किरिकेशन के लोग हैं सब लोग लाम बने मैंने अपने जीवन मैं 32 साल से राजीते में हूँ मैंने इतना अक्रोष करमचारिय में किसानों में वेपारियों में इस सरकार खिलाब जीजना इस योजना हम देखा आज से पहले मैंने कबिड़ी देखा इसमा तब लगा अकर यह तोड़ खोड़ कर रहे हूं या कोई अब जैसे बिजली तो बोड़ वाले उनलों तो एशेंचल सर्विश्यों तो दे रहे चैनल तो पाने दे रहे अगर उसमें बादा आती तो बात दूसरी अब ऐसमा किसी पर रगाते हैं यह तो कुई बात कि नहीं है तो तुम्री की फरमान हो गया तो यह तो इनजस्टिस है और टोटली जो है यह कहीं भी इस्टैंड नहीं ने करेगा कोट में स्टेंड नहीं करेंगा और यह मूग की खाएंगे इनके साथ हैं अब समय कितना रहेगा च्छे में तो बच गये हैं हैं च्छे मिले बाद हम इलाज करतेंगे जनता इलाज अपनाप करते कि इन करता तो यह जनता से मेरा यही है अपने जनम दिश्पर मैं आज 61 साल पूरे कर लूँगा तेखो राजीति में जोज वक्ति कोई आना चाता है सेवाग भाव से आये तो ठीक है अगर इसली आए कि पैसे कमाने हैं और टाम नहीं करना जनता के बीच में रहना जीए जो जमीन से जुड़ा रहेगा तो राजीति में सफल रहेगा अगर कोई में बंदेपर्देश में हूं राजिस्तान में हूं और तेलगाने में और मनिपूर में गया नहीं हूं लेकिन में जो रुजान आ रहे हैं उस साथ से लग रहा है कि इस बार कॉंवर्स का राज तमाम राज्यों आएगा और बीजेपी वारे जो हैं इनका ना तो राम मंद ना गंगा साथ करी इंड़ी देख लो कि इतनी गव माता है शडकों बैठी रती हैं यह केवल धरमों जाती संपर्दायक दंगे बढ़काना जानते हैं बाके इंको कोई लिणादनी अडानी अंबानी और अलाइंस चे वो रफैल जट मिमानों सब में घूस खाने का काम है निका प्रस्टा चार से लिफ्ट है सरकार एक सो क्रोड अगर एमज में लगा जाते हमारे हां बेड़े के कॉलिजी बन जाता और दो जगे और बन जाते इतने में इतने पैसे प्रबाद करके इसकी बजाए सरदार प्रडेली जी के नाम से कोई इंस्ट्यूशन खोल दी होती तो उससे जन्म जन्म तक मूर्ति देखो इतनी बड़ी मूर्ति बढ़ाने का जन्ता को लाब नहीं हुआ जन्ता हो तब लाब होता है जब हमारे जो बच्छे हैं को पढ़ते लिखते सदार प्रडेल के बारे में महां पता लगता अब वहां पर क्या है यह तो वेस्ट बनी है